आरियन खान के जेल जाने के बाद NCB एक्शन में आ गई है और ड्रक्स केस में जुड़े लोगों पर ताबर तोड आक्शन ले रही है इस बीच NCB ने शारुक के ड्राइवर और फिल्म प्रेडूसर इम्तियास खत्री से पूछताच की है जिससे कहा जा रहा है कि अब शारुक खान की नईया भी डूबने वाली है ड्रक्स केस में NCB की ताबर तोड कारवाई से खान गैंग के सासाथ बॉलिवूड में हडकम मच गया है क्योंकि आरियन खान तो जेल में जा चुका है अब NCB की रडार पर वो सब लोग हैं जिनका कनेक्शन आरियन की पार्टियों से था या फिर किसी न किसी तरह से ड्रक्स केस से जुड़े थे अब NCB ने शारुखान के ड्राइवर पर शिकंजा कसा है और समन भेज कर पूच्टाश की है शारुख के ड्राइवर से इसलिए ये पूच्टाश की गई क्योंकि आरियन को पार्टी में छोड़ने गाड़ी से शारुख के ड्राइवर गए थे तो NCB ये पता लगाने की कोशिश कर रही है कि कहीं आरियन ने गाड़ी में बैट कर तो ड्रक्स का इस्तमाल नहीं किया या फिर रास्ते में किसी और को पिक तो नहीं किया अब ड्राइवर के साथ साथ शारुख पर शिकंजा कसा जा सकता है इसी बीच NCB ने फिल्म प्रेड्यूसर इम्तियाज खत्री को भी निशाने पर लिया इम्तियाज खत्री के ओफिस और घर पर NCB ने ताबर तोड़ चापे मारी की यह रेट मुंबई के पॉशिला के बांदरा में की गई और फिर उन्हें समन जारी कर पूश्टाज के लिए बुलाया गया इस दोरान इम्तियाज से NCB ने कई तीखे सवाल दागे जिसमें कई राज़ खुले हैं अब क्या कुछ इम्तियाज खत्री ने NCB के सामने उगला है वो भी जल्द सामने आ जाएगा बताया जा रहा है कि बॉलिवुट के कई बड़े-बड़े सितारों से इम्तियाज खत्री के गहरे कनेक्शन है इम्तियाज का नाम शुशान ड्रक्स केस के दौरान भी सामने आया था 2017 में एक वाइरल वीडियो में इम्तियाज गोवं में एक फैशन शो के दौरान सो शान्त के साथ रैम पर दिखाए दिये थे शुरुती मोदी के वकील ने भी इम्तियाज खत्री को लेकर कोट में सवाल उठाए थे वहीं बीजेपी नेता रामकदम ने भी इम्तियाज खत्री के ड्रक्स रैकेट से जुड़े होने के आरोप लगाये थे बताया ये भी जा रहा है कि इम्तियाज कई बॉलिवूड स्टार्स के करीबी है वो बॉलिवूड के कई पार्टियों में नजर आ चुका है यानि कि अगर इम्तियाज खत्री का ड्रक्स राज खुला तो कई और बड़े नाम फस सकते हैं आरियन कान की वज़े से शारुक की मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही है अब NCB ने शारुक खान के ड्राइवर और फिल्म प्रोड्यूसर इम्तियाज खत्री से पूचताच की है इम्तियाज खत्री का बॉलिवूड के कई बड़े बड़े सितारों से गहरा कनेक्शन है इम्तियाज का नाम सुशान्त ट्रक केस के दौरान भी सामने आया था हमारे विडियो अग नोटिफिकेशन पहुचती रहे आप अपना सुधाब हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं हमारे साथ चुनने के लिए शुक्रिया